quantities for example scalar quantity जिसमें केवल magnitude होता है scalar quantity only for magnitude and vector quantity, magnitude and direction यानी मेगली शुष्था साथ उसमें direction दिशा भी हो For example, the scalar quantity, For example, mass, distance, time, street, value, ग्रविमान, दूरी, समयचा, लायतन, दावार, यह जो राशियां जो है, यह scalar quantity, बिदाउट डारेक्शन कहलाती है और इसी तरह वेक्टर जैसे डिस्प्लेस्ट वेलासिटी और मोमेंटम और एक्सिलरेशन तो उसको जो है वेक्टर कॉंटिटी कहलाती है इसके बाद हम पढ़ेंगे इसके बाद हम पढ़ेंगे इस्टेंच एंद इस्प्लेस्मेंट इस्प्लेस्मेंट डिस्टेंच एंद इस्प्लेस्मेंट दोनों में क्या अंतर है डिफ्रेंस बिट्वीन एक ट्रेंगल लेते हैं अगर कोई एक जो बोड़ी है गतिमान बस्तू यह से चलकर करके ट्रेंस अगर कि अगर कि यह रहार कि आगर कि परिफ्रेंस कि आगर आगर कि अगर पर आगर अगर A से कोई momentum body अगर कोई चंकर B पराती है और B to C यहाँ पर पौचती है नियुक हम डिस्कस करेंगे दिस्टेंस आर अर इक डिस्टेंस आर सबस्कार्श। नियुक हम डिस्कस करेंगे। कि जो लेंथ है यानि लंबाई है तो लेंथ हार AB और प्लस BC अगर हम इसको लेट सेट 3 मीटर और 4 मीटर और 5 मीटर तो इसमें अमारी इस्टेंस आर AB प्लस BC इक्वल 3 प्लस 4 इक्वल 7 मीटर ये कहलायागी कि ये इस्टेंस इस्टेंस कवर्ड वर्ट अफ तयू किये गये पत की लंबाई ये हमारे दूरी कहलागी में अब इस्टेंसमेंट देखेगे दिस्प्लेस्मेंट की डिपनेशन आए प्रारंबिक इस्थिति और अंतिम इस्थिति के बीच के अंतर को हम इस्प्लेस्मेंट कहते हैं तो जब प्रारंबिक इस्थिति मेंस ए एंड लास्थ पोजिशन इस्थिति और अंतिम इस्थिति के बीच के अंतर को हम इस्प्लेस्मेंट कहते हैं आप देख रहे हैं इन दोनों में डिस्टेंस और डिस्प्लेस्मेंट पे डिफ्रेंस आ रहा है कि एक कोई भी जो मुमेंटम बड़ी ट्रेवल वाई पात अबी तू बीसी अबी ए से यहां से इनीशियल पोजीशन से चल्ला प्रारंब की बी तक आई बी से सी तक आई टोटल इनीशियल पोजीशन एंड सी सो दिस्टेंस कवर्ड अबी क्योंकि एक्शुल पात अलेंथ आप अप्शुल पात हमको डिफ्मेशन पर जाना होगा कवर्ड वाई बॉडी ए टाइम इंटर्वल काल डिस्टेंस जितने एक निश्ची समेंतराल में तैगी के पत की लंबाई को हम दूरी कहते हैं सो देट अबी प्लस बीसी आर थिरी प्लस पॉर एक्वल सेवर मीटर एंड डिस्प्लेश्मेंट अट इनिश्यल पोजिशन और लाज पोजिशन प्रारंबी को अरंतिम इस्टिवीच के अंतर को हम विश्ठापन कहते हैं तो यह हमारा फाइम मीटर है इसको हम मीटर में कह सकते हैं या किलो मीटर में कह सकते हैं मीटर और किसी में भी ले लेंगे तो दोनों में ही हम कुछ भी होगा some, difference between distance and displacement the length of the pass travel by a moving body is called distance A moving body covered by travel, a moving body is called distance, and the minimum distance between the final and initial position of a moving body is called displacement, निस्प्लेशमेंट प्यानि इनिस्प्लेशमेंट कर दोनों के बीच जो है, जो minimum difference है, इसको हम displacement प्याथे है, मैं और इसमें केवल मैंगनिटीड होता है, और इसमें मैंगनिटूब एंड डारेक्शन इनिकशन आर बोट, इसे स्केलर कॉंटिटीड ये एक जो,